तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूं samsung keyboard के कुछ ऐसे नए फीचर जो कि वन you आई 3.1 अपडेट होने के बाद samsung के सभी मोबाइलों में आ चुका है, जिसमें samsung keyboard है उसके अंदर कुछ नए फीचर्स को ऐड कर दिया गया है, या बोल सकते हैं कुछ हिडन फीचर्स को ऐड कर दिया गया है samsung keyboard में। दोस्तों ये फीचर्स क्या है, कहाँ ये फीचर्स मिलने वाले हैं, कैसे इन फीचर्स को यूज़ करेंगे, तो आज की वीडियो में ये बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में।
तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूं samsung keyboard के नए अपडेट में नए फीचर्स के बारे में जो कि वन you आई 3.1 अपडेट होने के बाद आए हैं। तो सबसे पहले जो फीचर सबसे अच्छा जो मुझे लगा है उसके लिए मैं आपको ले चलता हूं एक मैसेज में। आप देख सकते हैं दोस्तों ये मैसेज में मेरे पास कुछ लिंक हैं और कुछ नंबर्स भी लिखे हुए हैं इसमें, और आपको दिख रहा होगा नॉर्मल टेक्स्ट भी आपको दिख रहा है। तो मैंने यहाँ पर इस किसी भी एक मैसेज का मैंने यहाँ पर ले लिया, उसको कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पर चले जाता हूँ अपने व्हाट्सएप पे। व्हाट्सएप पे जाने के बाद आप जैसे ही यहाँ पर मैसेज को खोलेंगे या बोल सकते हैं आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे ऊपर की तरफ आपको ये तीन रो दिख रहे होंगे। यहाँ देख सकते हैं दोस्तों जो मैंने कॉपी टेक्स्ट करा था उसका जो पूरा मैटर है यहाँ पर आपको फर्स्ट वाले में मिल जाएगा। सेकंड में अगर उसमें कुछ नंबर्स लिखे हुए हैं तो आप देख रहे हैं यहाँ पर अलग आ गया है, और सबसे आखिरी में जो उसमें लिंक था वो अलग आ गया। मतलब आपको वहाँ पर किसी चीज़ को अलग करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, एक ही बार कॉपी करने के बाद वो सबको अलग अलग कर देगा, जिसको आप इजीली यूज़ कर पाएंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों टेक्स्ट अलग कर दिया है यहाँ पर, उसमें क्या बोलते हैं नंबर्स अलग कर दिए और वहाँ पर कोई यूआरएल होगा वो अलग कर दिया, जिसको आप अलग से यूज़ कर पाएंगे। तो बहुत ही शानदार फीचर लगा मुझे ये कॉपी टेक्स्ट का लेके। अगर आपको यहाँ पर नंबर क्लिक करना हो तो नंबर पे आ जाएंगे। अगर आप देखेंगे तो ये पूरा मैसेज ऐसा था, उसमें नंबर्स प्लस आपके वेब मेल और ये सब चीज़ें इंक्लूड थी, तो ये सबको अलग कर दिया गया। आप देख सकते हैं दोस्तों बहुत ही शानदार फीचर लगा मुझे। सबसे पहला जो हिडन फीचर है बहुत ही शानदार लगा है। तो अब मैं दूसरे फीचर पे आपको ले जाता हूँ, उसके लिए भी आपको मैं कहीं भी किसी भी ऐप पे ले जाता हूँ। तो आप देखेंगे यहाँ पर, अब मैं स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ, आपको सही तरह से स्क्रीनशॉट लेके ही बता रहा हूँ। जैसे ही मैंने स्क्रीनशॉट लिया, अब आप यहाँ देखेंगे आपको एक पेस्ट का ऑप्शन दिख गया। जैसे ही आप पेस्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, जो भी आपने रिसेंटली स्क्रीनशॉट लिया होगा वो आपको वहाँ पर सेंड के लिए आ जाएगा। आपको वहाँ पर बार बार कॉपी और पेस्ट का करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप स्क्रीनशॉट लेने के बाद डायरेक्टली वहाँ पर आप शेयर कर पाएंगे। आप देख रहे हैं डायरेक्टली ये शेयर हो गया है, जो कि मुझे बहुत ही शानदार फीचर लगा ये वाला। उसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट फीचर बताने वाला हूँ इसी के अंदर, वो भी बहुत ही शानदार फीचर है। उसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको जाना है थ्री डॉट में। थ्री डॉट में जाने के बाद आप देखेंगे यहाँ सबसे पहला जो एक नया फीचर को ऐड कर दिया गया है वो है ट्रांसलेट करने का। आपको जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो एक अलग से यहाँ पर एक पॉपअप ओपन हो जाएगा, फर्स्ट में इंग्लिश और सेकंड में हिंदी। लाइक मैंने यहाँ पर लिखा हेलो, सॉरी हेलो क्या हाल है, तो मैंने ये जैसे लिखा, ये लिखने के बाद आप देखेंगे मैंने ये लिख चुका है और यहाँ पर आपको करना है, यहाँ पर ये जो ऑप्शन दिख रहा होगा आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो आप देखेंगे ऊपर वही का वही टाइप होके आ गया हेलो क्या हाल है, जो कि मैंने यहाँ पर लिखा है। यहाँ पर आप लैंग्वेज भी चेंज कर सकते हैं, अगर आपको हिंदी के अलावा और किसी लैंग्वेज में, मुझे और कोई लैंग्वेज आती नहीं है तो इसलिए मैं इस पर भरोसा, मेरे को पता ही लगेगा सही लिखा है या गलत। अगर आपको आता है तो आप यहाँ से दूसरी लैंग्वेज को सिलेक्ट करके लिख सकते हैं। लाइक मैं आपको एक दिखा देता हूँ, मैं आपको दूसरी लैंग्वेज में करके दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पंजाबी में आपको करके दिखा देता हूँ। तो मैं ये सर्च कर लिया पंजाबी। अब मैं यहाँ पर करूँगा इसको क्लिक करने के बाद डन। सॉरी, इसको दोबारा लिखना पड़ेगा मुझे, वो पहले वाले को ही ले लिया उसने, हेलो क्या हाल है, तो ये लिख दिया है। इसके बाद मैंने करा इसको ट्रांसलेट, तो आप देखेंगे वहाँ पर उसने पंजाबी में लिख लिया है। तो ये अगर आपको आता हो तो आप उसको कन्वर्ट करके देख सकते हैं, कोई सी भी लैंग्वेज जिस लैंग्वेज में आपको चाहिए उस लैंग्वेज में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर आप टाइपिंग लैंग्वेज भी चेंज करना चाहें तो आप याली भी कर सकते हैं कि हिंदी से इंग्लिश में हो जाए तो आप ऐसा भी वहाँ पर कर सकते हैं, जो कि बहुत ही शानदार फीचर है।
तो दोस्तों इसके बाद जो नेक्स्ट फीचर है दोस्तों, उसके लिए अगर आप यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर अगर आप कुछ टाइप करते हैं, लाइक आपने यहाँ पर हेलो टाइप लिखा, तो आप यहाँ पर देखेंगे आपको यहाँ सजेशन पे आपको एक इमोजीज आ रहा होगा। यहाँ पर आप देख रहे होंगे एक इमोजीज यहाँ पर आ रहा है और ऊपर आपको जी I F भी आ रहे होंगे, आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर आप कुछ भी लिखेंगे तो उससे रिलेटेड आपको वहाँ पर इमोजीज और वहाँ पर आपको जी I F भी मिल जाएगा। लाइक मैंने यहाँ पर लिखा गुड मॉर्निंग, तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको नमस्कार का वो मिल गया है और ऊपर देखेंगे तो आपको वो आ जाता है। देखिए गुड, ये देख रहे हैं ऊपर आपको ये दिख जाएंगे इमोजीज। तो ये कैसे आएंगी, ये वाला जो इमोजीज है ये बाय डिफॉल्ट आ जाएगा जो नीचे आ रहा है एरो पे, और जो ऊपर वाला है अगर आपके पास वो नहीं आ रहा उसको इनेबल करने के लिए आपको यहाँ थ्री, थ्री लाइंस पे क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको जी I F का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको इसको कर लेना है। जी I F वाले को ऑप्शन को यहाँ से इनेबल कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर आएंगे। यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर और ऑप्शन मिल रहे हैं बिट, बिट इमोजीज, इन सबको आपको इनेबल कर लेना है। बिट इमोजीज, ए आर इमोजीज और ये वाले इमोजीज सबको आपको यहाँ से इनेबल कर लेना है। बिट इमोजीज, ए आर इमोजीज और ये मोटो जी सबको आपको इनेबल कर लेना है। वो सब आपको वहाँ पर सजेशन में शो होने लगेंगे दोस्तों। ये भी एक अच्छा फीचर है। उसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट फीचर बताने वाला हूँ वो भी बहुत ही कमाल का है दोस्तों। आपको होता क्या है, कुछ ऐसे यूआरएल होते हैं यूट्यूब की वीडियो के, अगर आपको किसी को शेयर करना हो तो आपको बार बार कॉपी और पेस्ट करना रहता है। तो यहाँ पर आपको एक ही शानदार फीचर दे दिया गया है, उसके लिए आप यहाँ थ्री डॉट्स पर जाएंगे। यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक शानदार फीचर मिल रहा है, यूट्यूब आपको बाय डिफॉल्ट यहाँ पर मिल रहा है। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर क्या होगा, पॉपुलर्स पे क्लिक करेंगे तो बाय डिफॉल्ट जो भी पॉपुलर्स वीडियो होंगी वो यहाँ पर आपको शो हो जाएंगी। यहाँ पर आपको कोई स्पेशल वीडियो किसी को लिंक शेयर करना हो तो आपको यहाँ पर सर्च पे क्लिक करना होगा। सर्च पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो से रिलेटेड आपको लाइक मैं अपने से रिलेटेड यहाँ पर डाल देता हूँ, लाइक मैंने अपना ही नाम डाल दिया SA Tech,
तो मैंने यहाँ पर SA TECH डाल दिया तो उससे रिलेटेड ये आपको सारी वीडियोस दिख जाएंगी। SA TECH किसी और का भी नाम होगा तो वो आ गया है, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ SA TECH Sunny, तो ये वीडियो आपको दिख जाएंगी। आप देख रहे हैं ये वीडियो आ गई। आपको किसी को भी कुछ शेयर करना हो सिंपली आपको उस पर क्लिक करना होगा और उसका लिंक वहाँ पर आपका शेयर हो जाएगा। आप देखेंगे मैंने यहाँ पर क्लिक करा तो ये लिंक ऊपर आ जाएगा और पूरी डिटेल आ जाएगी और वो डायरेक्ट आप शेयर कर सकते हैं, जो कि बहुत शानदार फीचर है। बार बार आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं रहेगी, सिंपली वहाँ लिख के आप इसको ऐसा ऑप्शन करके शेयर कर पाएंगे। उसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट फीचर है, उसके नेक्स्ट फीचर के लिए आपको वापस थ्री लाइन्स पे जाना होगा। थ्री लाइन्स पे जाएंगे दोस्तों, यहाँ पर आपको जो एक और नया फीचर मिल रहा है वो भी बहुत शानदार फीचर है। दोस्तों होता क्या है, आप देखेंगे यहाँ पर जब आप कीबोर्ड यूज़ कर रहे हैं पोर्ट्रेट मोड पे, जो कीबोर्ड बिल्कुल सही आ रहा है, और जैसे ही मैं इसको रोट-, रोटेट कर लूँगा या बोल सकते हैं लैंडस्केप मोड पे कर लूँगा, तो आप देखेंगे जो उसका, मैं इसको लैंडस्केप मोड पे कर लेता हूँ एक मिनट, जो कि जो नया फीचर है बहुत शानदार, उसके बारे में बता देता हूँ मैं आपको। ये मैंने इसको लैंडस्केप में कर लिया, ऑटो रोटेट को ऑन कर लिया। जैसे ही ऑन करूँगा तो आप ये देखेंगे जो कीबोर्ड है बहुत ही शानदार तरीके से वहाँ पर आपको दिखने लग जाएगा। आप देख रहे होंगे कीबोर्ड आपको दो तरीके से दिख रहा है, दोनों तरफ से आप इजीली उसको यूज़ कर सकते हैं। तो इसको इनेबल करने के लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर क्लिक करना है आपको थ्री डॉट्स पे। थ्री डॉट्स पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर सेटिंग वाले ऑप्शन पे। सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ मोड वाले ऑप्शन पे। जैसे ही आप मोड पे क्लिक करेंगे तो आपको देखेंगे ऊपर पोर्ट्रेट व्यू में स्टैंडर्ड कीबोर्ड पे है और लैंडस्केप व्यू में स्प्लिट कीबोर्ड। स्प्लिट कीबोर्ड वही जो कि आधा इधर वो आधा इधर, तो आपको इनेबल करके इजीली टाइपिंग का मज़ा ले पाएंगे लैंडस्केप मोड में, जो कि शानदार फीचर दिया गया दोस्तों। उसके बाद जो मैं नेक्स्ट फीचर बताने वाला हूँ वो भी बहुत शानदार है। उसके लिए आपको ये जाना होगा यहाँ सेटिंग पे। सेटिंग पे जाएंगे, सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है थीम के ऊपर। आपको जो नया फीचर दिया गया है यहाँ पर थीम पे जाएंगे तो यहाँ पर आपको चार थीम दे दी गई है अलग से, लाइट, सॉलिड लाइट, डार्क और सॉलिड डार्क। आप इसको इनेबल कर सकते हैं, जो कि सॉलिड डार्क बहुत शानदार लगता है। आप देखेंगे यहाँ पर कितना शानदार लग रहा है सॉलिड डार्क, जो कि मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ। तो मैंने इसको इनेबल कर लिया। उसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट फीचर है, जो नेक्स्ट फीचर जो मुझे सही लगा, एक स्वाइप टच एंड फीडबैक में जाएंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर speak keyboard input are light. आप इस पर क्लिक करेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट ये ऑफ रहता है, आपको इसको ऑन कर लेना है। यहाँ पर जब आप कैरेक्टर पे क्लिक करेंगे तो जो भी आप की प्रेस करेंगे like A B C D जो भी वो वहाँ पर स्पीक करके बताएगा। अगर आप वर्ड पे क्लिक कर लेंगे, जैसे लाइक आपने Sunny लिखा तो वो Sunny बोल के दिखाएगा। तो ये आपको अगर आप चाहते हैं कोई भी अल्फ़ाबेट आपको बोले ताकि आप प्रोनाउंसिएशन उसकी पढ़ सकें, या बोल सकते हैं आपको अगर सुनना हो कि क्या आपने टाइप करा है तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं। लाइक कैसे मैंने ये करेक्टर एंड वर्ड पे दोनों पे इसको इनेबल कर लिया। इनेबल करने के बाद मैंने यहाँ पर आया, मैंने सब हटा दिया। तो अब मैंने यहाँ पर टाइप करा एस, अब देखिएगा आप आपको सुन रहा होगा एस ए,
Sunny Arora.
आप देख रहे हैं ऐसे टाइप करा, वहाँ पर उसने बोल दिया Sunny अरोरा टाइप हो गया है, जो कि शानदार फीचर है। अगर आप चाहते हैं कोई भी आप चीज़ टाइप कर रहे हैं तो आपको वहाँ नोटिफिकेशन आए और उसकी वॉइस सुनाई दिए तो आप इसका इनेबल कर सकते हैं दोस्तों। ये लेटेस्ट अपडेट थे मेरे को जो लगे कि इस फीचर में ऐड किए गए हैं दोस्तों। उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों।
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं डेफिनेटली उस पर रिप्लाई करूँगा। और हो सके तो आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और हो मेरे चैनल पर अगर आप पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। और मैं यहाँ पर आपको इंस्टाग्राम का स्क्रीनशॉट लगा के भी दिखा रहा हूँ। तो thank you दोस्तों।